Hello my dear students, welcome to Advait Education. मैं दीपाली पांडे आप सभी का स्वागत करती हूं Advait Education पर। तो जैसा कि बैकग्राउंड में दिख रहा है, आज हम यहां पर sound टॉपिक का डिस्कशन करने वाले हैं कि ध्वनि से किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और पूछे जा रहे हैं साथ ही। क्लियर? तो किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं sound से, आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। देखो बच्चों, स्पेशल पर्टिकुलर टॉपिक से क्वेश्चन का डिस्कशन मिलना थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर आपको पर्टिकुलर टॉपिक से किस तरीके के क्वेश्चंस एक्चुअल में पूछे जा चुके हैं, पेपर से उठा करके सीधे यहाँ पर क्या किया जा रहा है, डिस्कशन किया जा रहा है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है डिस्कशन, है ना। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये डिस्कशन आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या कहता है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए क्या कह रहा है, ध्वनि का वेग अधिकतम किस में होता है। मीडियम्स की बात कर रहा है, है ना। ऑप्शन में दिया हुआ है चार मीडियम है। The velocity of sound is maximum, जो वेलोसिटी ऑफ sound है वो मैक्सिमम किस में होता है, ऐसा कह रहा है। Velocity of sound is maximum in where, air में, फ्लूइड में, मेटल में या वैक्यूम में। तो सबसे पहले हमें समझना होगा थोड़ा सा कि sound, थोड़ा सा समझना है sound के बारे में, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जो sound होता है आपका, sound कहें या और क्या कहते हैं इसको, ध्वनि कहते हैं। जो ध्वनि होता है आपका, ध्वनि एक्चुअल में है क्या, क्या है my dear students? यदि मैं कहूं ध्वनि या sound एक कौन सी वेव है, सबसे पहले जो ध्वनि से आपको जानना है या समझना है तो ये समझना है कि ये कौन सी वेव है, यानी कि किस वेव का ये फॉर्म है। तो ये होता है मैकेनिकल वेव फॉर्म। क्या होता है? मैकेनिकल वेव फॉर्म, या इसी को यांत्रिक वेव फॉर्म, और क्या कहते हैं, यांत्रिक वेव फॉर्म। अब ये जो यांत्रिक वेव फॉर्म होती है एक्चुअल में क्या होती है, ऐसी वेवफॉर्म जिसको ट्रांसफर होने के लिए क्या जरूरत होता है, मीडियम का जरूरत होता है, यानी कि without medium sound can not be travel. ये चीज आपको समझनी होगी कि बिना माध्यम के ध्वनि संचरण नहीं कर सकता, ठीक है। उसी से ये क्वेश्चन जो है इसके ऑप्शंस रिलेटेड है, अभी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं कि जो ध्वनि है वो बिना माध्यम के, जैसे हमने प्रकाश पढ़ा था, लाइट पढ़ा था, लाइट को मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। इवन हम ये भी पढ़ते हैं कि जो प्रकाश की, प्रकाश का वेग है वो कितना होता है, three into ten to the power eight metre per second. पढ़ा है ना हमने, three into ten to the power eight metre per second हमने वेलोसिटी ऑफ लाइट पढ़ी है, जो कि किसमें होती है, जो कि निर्वात में होती है या कि कहें वैक्यूम में होती है।
तो वैक्यूम में हम वेलोसिटी ऑफ लाइट पढ़े थे, लेकिन जो sound है हमारा वो एक मैकेनिकल वेवफॉर्म होता है। और मैकेनिकल वेवफॉर्म क्या होती है? कुछ ऐसी तरंगें जिनको संचरण होने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? माध्यम की आवश्यकता होती है। तो जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यही समझना है यहाँ पर कि माध्यम में ध्वनि ट्रैवल करता है। अब वो आपका मीडियम कुछ भी हो सकता है, लिक्विड, गैस या कि सॉलिड, कुछ भी हो सकता है, लेकिन माध्यम होना चाहिए। साथ ही एक चीज और भी इंपॉर्टेंट है, वो है कि जो आपका मैकेनिकल वेवफॉर्म होता है वो दो होता है, सभी को पता है, ये बात तो पहले भी डिस्कशन हो चुका है, है ना। दो होती है हमारी मैकेनिकल वेवफॉर्म। कौन कौन सी होती है मैकेनिकल वेवफॉर्म? दो होती है। पहली होती है लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल एंड दूसरी होती है ट्रांसवर्स वेव। क्या होती है? Transverse wave. अब लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स क्या है? तो जो लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म है आपकी, उसको हम हिंदी में कहते हैं अनुदैर्ध्य तरंगे। क्या कहते हैं? अनुदैर्ध्य तरंगे। और जो ट्रांसवर्स वेव होता है वो हिंदी में होता है आपका अनुप्रस्थ तरंगे। अब ध्यान देने वाली या समझने वाली जो बात है वो क्या है यहाँ पर माय डियर स्टूडेंट्स, आपको समझना होगा कि एक्चुअल में sound इन दोनों में से किस में लाई करता है, है ना। देखो दो तरीके की वेवफॉर्म होती है science में, दो होती है। क्या? एक होती है मैकेनिकल वेवफॉर्म, दूसरी होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेवफॉर्म। तो इन दोनों वेवफॉर्म में हमारा जो sound है वो मैकेनिकल वेवफॉर्म में आता है। क्लियर? यहाँ पर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेवफॉर्म का डिस्कशन नहीं करेंगे। लाइट जब पढ़ाया है तो बहुत अच्छे तरीके से हमने किसका डिस्कशन किया है, लाइट में हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का डिस्कशन बहुत ही शानदार तरीके से किया है, आप वीडियोस देख सकते हैं। दूसरी बात है, वीडियोस हैं हमारे डिस्क्रिप्शन में। क्लियर? दूसरा है, दूसरा आपका मैकेनिकल वेवफॉर्म है जिसको ट्रैवल करने के लिए मीडियम यानी कि माध्यम की आवश्यकता होती है। अब माध्यम जो है, माध्यम किसी भी तरीके का हो सकता है, मैंने कहा लिक्विड, गैस, सॉलिड, कुछ भी। क्लियर? और जो मैकेनिकल वेवफॉर्म है वो दो होती है, एक होती है अनुप्रस्थ और एक होती है अनुदैर्ध्य तरंगे। अब ये दोनों क्या होती है, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंगे, पहले भी बताया है, लेकिन थोड़ा सा समझिएगा यहाँ पर। जो हमारा लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म होता है, इसका जो बेस्ट एग्जांपल आप समझ सकते हो वो एक स्प्रिंग के थ्रू समझ सकते हो। ठीक है, एक स्प्रिंग के थ्रू। सपोज करो यहाँ पे आपकी कोई स्प्रिंग लगी हुई है, क्लियर, ये कोई आपकी स्प्रिंग बंधी हुई है, है ना, ये आपकी कोई स्प्रिंग बंधी हुई है। अब एक बात बताओ मुझे, इस स्प्रिंग को आप खींचोगे, खींचोगे तो कैसा मूवमेंट होगा? जब आप स्प्रिंग को खींचोगे तो कुछ इसी डायरेक्शन में ऐसा मूवमेंट होगा, कुछ ऐसा मूवमेंट होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा ना। जब ऐसा मूवमेंट हो रहा है तो आप कह सकते हो कि इस तरंग में जो पार्टिकल का मूवमेंट है वो तरंग के, जो ये तरंग है इसी के क्या है, पैरेलल है। जबकि ट्रांसवर्स वेव में जो मूवमेंट ऑफ पार्टिकल होता है वेव्स के परपेंडिकुलर होता है। कैसे? क्योंकि जो इसमें वेवफॉर्म होती है वो कुछ इस तरीके की होती है। कैसी होती है? कुछ इस तरीके की, ये इस तरीके की, यानी कि यदि आपका वेवफॉर्म मूव कर रहा है तो जो पार्टिकल है वो आपसे कैसा होगा? परपेंडिकुलर होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे परपेंडिकुलर, किसी पर भी कहीं पर भी क्या होगा? परपेंडिकुलर होगा। हमें sound देखना है। आपको सबसे ज्यादा यहाँ पर जो समझने वाली चीज है वो क्या है, आप बस इतना समझो कि आपका जो sound है वो मैकेनिकल में भी, मैकेनिकल में भी किसमें आता है? लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म में आता है, यानी कि ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण है। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन नहीं है, लेकिन क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम बन सकता है कि ध्वनि या sound जो है, पहले तो दो एक क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सी वेवफॉर्म है, मैकेनिकल है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो आपको पता होना चाहिए कि sound जो है मैकेनिकल वेवफॉर्म है, क्लियर। दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि sound क्या है, लॉन्गिट्यूडनल या ट्रांसवर्स, तो ये भी क्लियर होना चाहिए कि sound हमारा लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म है। तीसरा क्वेश्चन बन सकता है sound में जो मूवमेंट है पार्टिकल का वो कैसा होता है, तो वो आप कहोगे कि वेवफॉर्म के पैरेलल होता है, क्लियर। अब देखो एक बात बताओ मुझे, जैसे आपने स्प्रिंग को खींचा और उसके बाद छोड़ दिया, ध्यान देना है ना, पहले खींचा फिर छोड़ दिया, तो क्या स्प्रिंग तुरंत अपनी अवस्था में तो आएगा नहीं, नहीं आएगा ना, कहीं पर पास पास रहेगा, कहीं पर दूर दूर रहेगा, है ना, फिर कहीं पर पास पास रहेगा, फिर कहीं पर दूर दूर रहेगा। तो इसको हम कहते हैं एक्सपांसन, जहां पर दूर दूर हो गया और जहां पर पास पास है उसको हम कहते हैं कंप्रेशन, यानी कि जो अनुदैर्ध्य तरंगे हैं उसमें कंप्रेशन एंड एक्सपांसन होता है, क्लियर। अब हमारा जो sound है वो कैसे ट्रेवल करता है, थोड़ा सा समझना, सिर्फ थोड़ा सा समझना कि जो हमारा sound है वो कैसे ट्रेवल करता है। हमने ये चीज देखा कि sound हमारा लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म है, यानी कि कुछ ऐसा ट्रेवल करने वाला है। सपोज करो कि आपने sound, जैसे कि सपोज करो कि ये आपका क्या है, माइक है, सपोज करो, ठीक है, आपने माइक से बोला, जैसे ही बोला तो sound कुछ ऐसा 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 ट्रेवल करेगा, ठीक है। अब पिच पे डिपेंड करता है कब आप हाई पिच पे बोल रहे हो, कब आप लो पिच पे बोल रहे हो। अब यदि आप इस माइक से बोल रहे हो तो सपोज करो कि आपने एक बार बहुत तेज बोला है ना, एक बार जैसे कोई सॉन्ग गाता है इंसान, तो कई बार हाई पिच होता है, कहीं पर लो पिच होता है, क्लियर। यदि आपने बहुत तेज बोला, यानी कहीं पर वॉइस तेज आ रहा है, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, कहीं पर थोड़ा सा धीमा हुआ यानी कि वहां पर फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, है ना। दो चीजें होंगी, एक की फ्रीक्वेंसी ज्यादा या की फ्रीक्वेंसी कम। जब आप तेज बोल रहे हो, हाई पिच है, तो वहां पर फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, यदि आप धीमा बोल रहे हो तो वहां पर फ्रीक्वेंसी लो है। तो जैसे ही फ्रीक्वेंसी ज्यादा है इसका मतलब क्या हो जाएगा आपका वहां पर कंप्रेशन, और जैसे ही कि फ्रीक्वेंसी कम है वहां पर हो जाएगा एक्सपांसन, है ना। फ्रीक्वेंसी की कम है यानी कि नंबर ऑफ साइकिल्स कम है, ऐसा आप समझ सकते हो। यहाँ पर जो सबसे ज्यादा समझने वाली चीज है वो ये है कि बस आप इतना समझो, sound हमारा एक लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म है या हम कहें अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण है, साथ ही मैकेनिकल वेवफॉर्म का एग्जांपल है हमारा क्या, sound. इतना क्लियर हुआ। अब हमारा जो क्वेश्चन है कह रहा है द वेलोसिटी ऑफ sound, यानी कि जो ध्वनि है उसका वेग किसमें अधिकतम होगा, हवा में, द्रव में, धातु में या कि वैक्यूम में।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप क्लियरली देख पा रहे हो, थोड़ा सा रिलेट करना कि जो sound है वो एक मैकेनिकल वेवफॉर्म है, यानी कि माध्यम में हमारा ध्वनि क्या करता है, संचरण करता है। यदि आप एकदम बेसिक सा एग्जांपल है जो स्कूल में सभी ने पढ़ा है कि एक टेबल में एक तरफ आप ऐसे सर रखते हैं, रखते हैं, यदि आप ऐसा सर रखते हो दूसरी तरफ से किसी ने ऐसे उस पर बजाया या कुछ भी हिट किया तो वो sound आपको तुरंत सुनाई देता है। कैसे? वो तो सॉलिड था ना टेबल, लेकिन आपको sound सुनाई दिया। इसका मतलब कि ध्वनि एक माध्यम में ही संचरण करती है, निर्वात में संचरण नहीं करेगी, क्योंकि निर्वात में कोई भी एयर पार्टिकल नहीं होता, ठीक है, कोई भी पार्टिकल नहीं होता। तो ध्वनि निर्वात में संचरण नहीं करती, पहली बात आपको समझनी होगी। दूसरी बात समझनी होगी कि ध्वनि को संचरण करने के लिए माध्यम की आवश्यकता है, क्योंकि यह एक यांत्रिक वेवफॉर्म का उदाहरण है। क्लियर? अब तीसरी चीज है, एग्जाम्पल दिया है air, fluid, metal and vacuum. एक बात बताइए मुझे, ध्वनि जो है ना मीडियम पे डिपेंड करता है। जैसे ध्वनि संचरण हो रहा है तो किस मीडियम में कैसा संचरण होगा वो अकॉर्डिंग टू मीडियम डिपेंड करता है। यानी कि ये जो ध्वनि है, आपने कुछ बोला, ठीक है, आपने कुछ बोला और आपके पास तीन मीडियम है। क्या क्या मीडियम है? तीन मीडियम है। पहला मीडियम है आपका सॉलिड, दूसरा मीडियम है लिक्विड और तीसरा मीडियम है गैस। तो सॉलिड मीडियम में क्या होता है, एकदम बेसिक सी जनरल नॉलेज की बात है कि जो सॉलिड मीडियम होता है, यानी कि जो कहना चाहिए ठोस अवस्था होती है, उसमें मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, अणु हमारे बहुत पास पास होते हैं, ठीक है, वेल नोन है। दूसरा लिक्विड में थोड़े से दूर होते हैं और गैस में जो होते हैं बहुत ज्यादा दूर होते हैं। तो सबसे ज्यादा डेंसिटी सॉलिड की होगी, देन लिक्विड की होगी, देन गैस की होगी। तो अकॉर्डिंग टू डेंसिटी हमारा sound भी डिफरेंट होता है। इट मींस जहां पर सबसे ज्यादा डेंसिटी है सॉलिड में, वहां पर आपका sound सबसे ज्यादा होगा, देन थोड़ा सा कम लिक्विड में होगा, देन उससे कम गैस में होगा। अब ये कैसे रिलेटेड है, एक बात बताइए। sound को यदि एक वर्ड में आपको डिफाइन करना है, sound को सिर्फ और सिर्फ आपको एक वर्ड में डिफाइन करना है, तो आप कैसे डिफाइन करोगे? सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड में आप बोलोगे कि sound इज अ वाइब्रेशन। क्या बोलोगे? Sound is a vibration, यानी कि जो ध्वनि है वो सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशन से ही पैदा हो रही है। क्लियर? ध्वनि सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशन से पैदा हो रहा है। तो वाइब्रेशन किसमें ज्यादा होगा, सॉलिड में, लिक्विड में या गैस में? जाहिर सी बात है सॉलिड में सबसे ज्यादा वाइब्रेशन होगा, यानी कि कंपन के कण जहां पर सबसे ज्यादा मौजूद हैं ध्वनि भी वहां पर अधिकतम होगी। क्लियर? और लिक्विड में थोड़ा सा वाइब्रेशन कम होगा और गैस में तो बहुत ही कम होगा। तो क्लियरली विजिबल है कि जो सबसे ज्यादा वेलोसिटी होगा वो होगा sound का, उससे कम होगा लिक्विड का, देन उससे कम होगा गैस का। क्लियर हुआ? तो अब हमारा क्वेश्चन क्या था? The velocity of sound is maximum. जो वेलोसिटी है, वेग है किसका, ध्वनि का, किसमें अधिकतम होगा बताओ आप? हवा में होगा, द्रव में होगा, मेटल में होगा या वैक्यूम में होगा? जाहिर सी बात है अभी अभी इतना कुछ एक्सप्लेन किया, जो अधिकतम कहना चाहिए अधिकतम वेग होगा, जहां पर सबसे तेजी से sound ट्रेवल करेगा, वो होने वाला है यहाँ पर मेटल। क्योंकि मेटल सॉलिड है, पहली बात तो देखो हवा और फ्लूइड तो खत्म हो गए गैस एंड लिक्विड में, वैक्यूम का तो कोई कनेक्शन ही नहीं, क्योंकि वैक्यूम में तो ध्वनि एग्जिस्ट ही नहीं करता, sound एग्जिस्ट ही नहीं करता। क्लियर। दूसरी चीज लास्ट बचा हमारा मेटल, तो कह सकते हैं ध्वनि का अधिकतम वेग सॉलिड में होगा, या कि यहाँ पर ऑप्शन है मेटल, तो हम कहेंगे मेटल में होगा। क्लियर हुई सारी चीजें। देखो कोई भी क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पर तो सिर्फ पूछा है कि मैक्सिमम वेलोसिटी है ना क्या होगी, जो चीज बोर्ड पर लिखी हुई है इनमें से कुछ भी क्वेश्चंस नेक्स्ट टाइम आपसे पूछ सकता है। आगे बढ़े, चलिए <clears throat> देखो the speed of sound increases as the density of the medium increases, है ना, बिल्कुल जैसा कि अभी मैम ने बताया कि यदि डेंसिटी बढ़ेगी तो आपका sound बढ़ेगा, और डेंसिटी जो होता है हमारा, डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन होता है, ये भी हमको पता होना चाहिए। और जो डेंसिटी है वो सबसे ज्यादा किसकी होती है, जो डेंसिटी है वो सबसे ज्यादा होती है सॉलिड की, सबसे ज्यादा होती है सॉलिड की, देन होती है लिक्विड की, देन होती है लिक्विड की, देन होती है गैस की, है ना, अकॉर्डिंग टू द पार्टिकल्स, क्योंकि पार्टिकल्स सॉलिड में बहुत पास-पास विद्यमान होते हैं, लिक्विड में पार्टिकल्स थोड़े दूर होते हैं और गैस में काफी दूर होते हैं। क्लियर। तो जो डेंसिटी के अकॉर्डिंग हमारा sound मूव करता है, है ना, जहां जितनी ज्यादा डेंसिटी होगी उतना ही ज्यादा sound का वहां पर वेलोसिटी होगा। Clear. Sound moves quickly, sound क्या कह रहा है, sound moves quickly in solids as compared to air, fluid and vacuum. Exactly अभी अभी मैंने बताया कि sound जो है हमारा वो सबसे तेजी से सॉलिड में मूव करता है, यानी कि कहना चाहिए ठोस में मूव करता है। दूसरा है sound moves at a higher rate where denser medium. यदि हमारा मीडियम जितना डेंस है, यानी जितना ज्यादा घनत्व है उस मीडियम का, वहां पर sound उतनी तेजी से बढ़ेगा या मूव करेगा। नेक्स्ट है the density of the solid is greater than the densities of air, liquid and vacuum. Exactly अभी अभी बनाया कि सबसे ज्यादा डेंसिटी सॉलिड की होती है, देन लिक्विड की होती है, देन गैस की होती है। sound वेलोसिटी जो कह रहा है इन द मीडियम ऑफ, अब एक बात बताओ, अकॉर्डिंग टू डेंसिटी क्या मूव कर रहा है sound का, sound की वेलोसिटी। क्लियर। तो जैसे जैसे डेंसिटी का है क्रम, वैसा ही क्रम किसका बनने वाला है, sound का। क्लियर। यानी कि sound की जो वेलोसिटी होगी सबसे कम, यानी ना के बराबर किसमें होगी, आपकी वैक्यूम में होगी। ध्यान दीजिएगा, सबसे कम जो होगी वो वैक्यूम में होगी, उसके बाद मीडियम ऑफ गैस में होगी, देन मीडियम ऑफ लिक्विड में होगी, देन मीडियम ऑफ सॉलिड में होगी। यानी कि सबसे ज्यादा वेलोसिटी जो sound की होने वाली है वो सॉलिड मीडियम में होने वाली है, यानी कि ठोस माध्यम है जहां पर, वहां पर आपका ध्वनि सबसे तेजी से ट्रैवल करने वाला है। क्लियर हुआ डियर स्टूडेंट्स? क्लियर हुआ हो तो एक थम्स अप बनाइएगा, है ना। देखो हमने ऑप्शन तो पहले ही सॉल्व कर लिया, लेकिन उससे रिलेटेड नेक्स्ट टाइम और कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो कुछ भी नहीं मिस कर रहे हैं हम। चलिए, तो हमने इसका आंसर देख लिया, है ना, देख लिया क्या आंसर था हमारा, ऑप्शन सी था, हमने टिक कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है लगभग 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर किस माध्यम की ध्वनि की गति अधिकतम होगी। Again the question from the velocity of sound, है ना। कह रहा है इन विच मीडियम, किस मीडियम में जो है, किस मीडियम में आपका the speed of sound will be the maximum at the temperature of 20 degree Celsius. देखिए ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर कह रहा है कि सबसे ज्यादा जो है, सबसे ज्यादा वेलोसिटी किसकी होगी, जितने भी यहाँ पर दिए गए हैं ऑप्शन, किसकी होगी, हवा की होगी, ग्रेनाइट में होगी, पानी में होगी या लोहे में होगी। अभी अभी हमने पूरा sound का जो मूवमेंट है, जो वेलोसिटी, उससे रिलेटेड डिस्कशन किया है, तो आप क्लियरली आंसर दे सकते हो। क्वेश्चन है कि तापक्रम पर, यानी कि ये जो लिखा है यहाँ पर, ये लगभग थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करने के लिए लिखा है। कह रहा है कि 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होगी। अरे भाई 20 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, लेकिन क्या पानी 20 डिग्री सेल्सियस पर बर्फ तो नहीं बन जाता, ठोस तो नहीं बन जाता, है कि नहीं भाई, माइनस में जाकर के बनता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हवा भी 20 डिग्री सेल्सियस पर नॉर्मल होती है, पानी भी नॉर्मल टेम्परेचर, मतलब 20 degree Celsius is normal temperature, okay. तो फिर आपका लोहा, तो आप डायरेक्टली आंसर दे सकते हो कि मैक्सिमम जो होगा इन चारों में से वो लोहे में होगी आपकी मैक्सिमम वेलोसिटी, है कि नहीं। आइए थोड़ा सा और डिटेल डिस्कशन देखते हैं इसका। 20 डिग्री सेल्सियस पर the speed of sound in air is लगभग 343 मीटर होता है, 343 344 ऐसा ही होता है, 344 है ना, मीटर पर सेकेंड होता है। It depends strongly on temperature as well as the medium through which a sound wave is propagating. एक बात आपको और समझनी होगी, टेम्परेचर की बात आई है तो अपन बताते हैं। देखो जैसे सपोज करो आपने, सपोज करो कि आपका ये कोई बाउल है, क्लियर, ये कोई बाउल है और इसमें आपने पानी भर दिया। इस पानी को आप गर्म करोगे, पानी को आप गर्म करोगे, ठीक है, गर्म कर रहे हैं आप पानी को। जब आप पानी को गर्म करोगे तो मुझे ध्यान से बताना, गर्म करने पर डेंसिटी जो होती है, डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है। तो जब आप पानी को गर्म कर रहे हो, टेम्परेचर से रिलेट कर रहे हैं अपन, क्लियर, टेम्परेचर से रिलेट करने के लिए ये एग्जाम्पल लिए हैं।
यदि आपने पानी को गर्म किया तो क्या पानी का क्या बदलेगा, क्या द्रव्यमान बदलेगा या वॉल्यूम बदलेगा? मुझे बताओ, कमेंट बॉक्स में बताओ कि हम यदि बाउल में पानी लेकर के नीचे से यहाँ से इसको गर्म कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या बदलेगा, पानी का द्रव्यमान बदलेगा या पानी का वॉल्यूम, वॉल्यूम बदलेगा, है ना। ऐसा तो नहीं कि आपने एक लीटर पानी रखा गर्म होने के लिए और पानी क्या हो गया, पानी क्या हो गया, पांच लीटर बन गया। ऐसा पॉसिबल है क्या? नॉट पॉसिबल यार, पॉसिबल ही नहीं है। तो हम कह सकते हैं जो density is equal to mass upon क्या होता है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम चेंज हो रहा है। अब एक बात बताओ मुझे, पानी को आप यदि बहुत ज्यादा तक, बहुत ज्यादा देर तक क्या कर दिए, टेम्परेचर बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा तो पानी और उबलेगा, पानी और उबलेगा तो बहुत उबलता है तो भाप बन बन के उड़ता जाएगा, तो क्या होगा, वॉल्यूम कम होगा। और यदि आपका वॉल्यूम कम हुआ तो डेंसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी। तो हम कहें कि जब टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो डेंसिटी बढ़ रही है, और डेंसिटी बढ़ रही है तो आपका sound का जो वे प्रोपोगेशन है वे भी बढ़ रहा है, क्योंकि डेंसिटी हाई होने से ही तो sound तेजी से मूव करता है। कुछ समझ आ रहा है? नॉर्मल सा प्रैक्टिकल एग्जांपल है, सभी लोग घर में, अभी तो कोविड का टाइम था तो कितने लोग पानी बॉईल करते रहे होंगे ना, उबाल के पीते रहे होंगे, गर्म करके पीते रहे होंगे। तो जब आप बॉईल करते हो ना पानी को तो भाप बन के उड़ने लगता है, वॉल्यूम थोड़ा सा कम होने लगता है। यानी कि हम जब टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो उसका वॉल्यूम कम हुआ है ना, बढ़ेगा तो नहीं, कम होगा, वॉल्यूम कम हुआ तो क्या हो जाएगा आपका वॉल्यूम एंड डेंसिटी दोनों ही एक दूसरे से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इट मीन्स डेंसिटी बढ़ रहा है। टेम्परेचर बढ़ाने से इनडायरेक्टली रिलेटेड है डेंसिटी, इनडायरेक्टली, ध्यान देने वाली बात यही है यहाँ पर। तो क्या कह रहे हैं वही question, it depends strongly on the temperature. Yes, यदि आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो डेंसिटी बढ़ेगी। ये एक एग्जांपल हुआ, एक और बताती हूँ, देखिए समझिएगा थोड़ा सा। सपोज करिए कोई sound आ रहा है, आ रहा है, ठीक है, sound आ रहा है। अब टेम्परेचर कह रहा है बढ़ गया है ना। अब जैसे मान लो आप सपोज करो कि आपने कोई आयरन की शीट ली हुई है, ठीक है, आयरन की शीट ली हुई है। अब आयरन की शीट में नॉर्मल जैसे सपोज करो ये आपकी आयरन की शीट है, आयरन की शीट में ये कुछ पार्टिकल्स हैं जो कि बहुत बहुत पास है होंगे, नॉर्मल सी बात है क्योंकि आयरन की शीट एक सॉलिड है और सॉलिड में हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही पास पास होते हैं। तो हमने देखा कि जो हमारी आयरन शीट है, जब हम यदि उसमें पार्टिकल्स हैं नॉर्मल sound प्रोड्यूस करेगा, करेगा। अब यदि आप इसको थोड़ा सा गर्म करो, जैसे ही आपने टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर को बढ़ाया यानी इस शीट को गर्म किया, तो ये पार्टिकल्स मूव करने लगेंगे, करने लगेंगे कि नहीं कर लेंगे, सही बताइए आप लोग, क्लियरली बताइए। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाया तो क्या करेंगे, इसके पार्टिकल्स मूव करने लगते हैं और तेजी से मूव करने लगते हैं। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ने से पार्टिकल का मूवमेंट बढ़ गया, और पार्टिकल यदि तेजी से मूव कर रहे हैं तो तेजी से आपका sound आने वाला है, आने वाला है कि नहीं आने वाला है। इसका मतलब है यदि टेम्परेचर बढ़ाते हो तो sound और तेजी से आता है, हमें सुनाई देता है। तो temperature is directly proportional to the wave propagation, या कहना चाहिए sound wave propagation. Temperature is directly proportional to the velocity of sound. Clear? यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने पर आपका क्या होगा, sound भी आपको तेजी से आएगा। वही कह रहा है depends strongly on the temperature as well as the medium through which a sound wave is propagating. तो क्लियर हुआ कि कैसे टेम्परेचर अफेक्ट कर रहा है। अब हम अपना क्वेश्चन देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन क्या था। हमारा क्वेश्चन था कि लगभग 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर किस माध्यम में ध्वनि जो होगी अधिकतम होगी। तो भाई जाहिर सी बात है कि जो सॉलिड होगा उसी में ध्वनि अधिकतम होगी, तो ऑप्शन डी हमने टिक कर दिया था। क्या टिक कर दिया था? ऑप्शन डी हमने टिक कर दिया। टेम्परेचर की डिपेंडेंसी मीडियम पे कैसे डिपेंड करती है, थोड़ा सा हम और डिटेल डिस्कशन इसका करते हैं। आइए ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा कि टेम्परेचर के बढ़ने से कैसे हमारे sound में इफेक्ट पड़ता है। सबसे पहले है आपका गैस, देन है लिक्विड, देन है सॉलिड। क्लियर? अब गैस सॉलिड लिक्विड दिया गया है, क्वेश्चन आपका बनता है, हर बार बनता है, लेकिन कई बार सॉलिड का नाम दे देगा। धोखे से आपको बोल दिया कि हवा, पानी, शरबत और आयरन में से किसमें सबसे ज्यादा वेलोसिटी होगी sound की, तो क्लियर होना चाहिए आयरन में होगी। एल्यूमिनियम देती है तो पता होना चाहिए एल्यूमिनियम में। जो भी सॉलिड चीजें दिया है सिर्फ सॉलिड का कंपैरिजन नहीं करवाएगा। क्लियर? और यदि देता भी है तो हम देख रहे हैं और दिखाते हैं सबसे ज्यादा, यदि आप देख पा रहे हो यहाँ पर, तो सबसे ज्यादा जो आपकी वेलोसिटी ऑफ sound है वो किसमें दिख रही है? डायमंड में, सबसे ज्यादा डायमंड में। सबसे कम देखना चाहोगे तो जितनी भी गैसेस हैं सभी में कम है, दो सौ उनसठ है, नौ सौ है, तीन सौ है। और क्वेश्चन क्या बनता है, एयर में आपका कितना होता है? अभी अभी हमने देखा था, हमारा जो क्वेश्चन था 344 मीटर पर सेकेंड हमारी स्पीड होती है किसकी? Speed of sound in the air at 20 degree Celsius. तो एयर में है 344 मीटर पर सेकेंड, लिक्विड्स में थोड़ी बढ़ती जा रही है 1200, 1300, 1500 कुछ ऐसी हैं। और गैस में देखो तो सब हजार के टर्म में है, यानी 5000, 6000, 10000 और 12000। यानी कि सबसे ज्यादा जो वेलोसिटी है ध्वनि की, sound की, किसमें होगी? सॉलिड में होगी, देन लिक्विड में होगी, देन गैस में होगी। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट एक चीज और है कि पूछ, कभी पूछ सकता है कि रबर में कितनी होती है, तो देखो रबर में भी काफी कम, रबर भले ही सॉलिड है लेकिन रबर में होती है सिर्फ 60 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, एयर में देखो 20 डिग्री सेल्सियस पे है 343 या 344, ठीक है, दोनों ऑप्शन में नहीं देगा, दो में से एक ही देता है, 343 मीटर पर सेकेंड। अभी अभी क्या बताया, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या बढ़ेगा, sound का वेलोसिटी बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो क्लियरली आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर 20 डिग्री सेल्सियस पर 343 मीटर पर सेकेंड है, हमने टेम्परेचर को बढ़ा दिया और हम 40 डिग्री सेल्सियस पर ले आए हवा को, तो वो हो गया 355 मीटर पर second. This is the important point कि थोड़ा सा आप यहाँ से समझ सकते हो इजिली कि टेम्परेचर बढ़ाने पर वेलोसिटी ऑफ sound बढ़ रहा है। क्लियर?
चलिए, तो अब आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पर कि जो ग्लास है आपका सॉलिड है, कॉपर सॉलिड है, एल्यूमिनियम सॉलिड है, सब में हजार के टर्म्स में है स्पीड ऑफ sound, जबकि हमारी जो गैस है उसमें काफी कम थी, अभी हमने देखा 200, 300, 400 के टर्म में रहती है। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़े। देखो इतना बस ध्यान रखना आप कि solid, liquid and gas, solid में सबसे ज्यादा होगा sound का वेलोसिटी, देन लिक्विड में होगा, देन गैस में होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि जो चमगादड़ की ध्वनि होती है वो कैसी होती है, यानी कि बैट जो sound प्रोड्यूस करता है वो कैसा करता है। चार ऑप्शन है, ऑडियो प्रोड्यूस करता है यानी कि आप सुन सकते हो, या अवधानिक करता है, सब क्लासिक एब्जॉर्प्शन या अल्ट्रासाउंड, है ना। देखो पहले तो आप ये समझो कि जो ध्वनि है, जो sound है वो है क्या क्या। क्लियर? थोड़ा सा समझते हैं। जो हमारा sound है ना, बेसिकली sound को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। किस कितने पार्ट्स में? तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। ये तीन पार्ट्स क्या क्या होते हैं ध्यान दीजिएगा, ये तीन पार्ट्स हैं। पहला होता है आपका इंफ्रासोनिक, क्या होता है? इंफ्रासोनिक। दूसरा होता है आपका ऑडिबल, दूसरा होता है ऑडिबल, तीसरा होता है अल्ट्रासोनिक। ये यहाँ पर इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये समझना आपको जरूरी है एक्चुअल में कि यहाँ पर जो है कितना sound, जैसे पूछा ना इसने बैट का पूछा, तो पहले आपको ये तीनों चीजें क्लियर होनी चाहिए। जो नॉर्मली sound है उसको हम तीन तरीके से विभाजित करते हैं, एक होता है इंफ्रासोनिक, एक होता है ऑडिबल, एक होता है अल्ट्रासोनिक। याद कैसे रखोगे? पहला इंफ्रा यानी कि सबसे कम, अल्ट्रा जैसे अल्ट्रावायलेट होती है ना उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा, वैसे ही अल्ट्रासोनिक उसकी भी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा, बीच में आ जाता है ऑडिबल यानी जिसको हम नॉर्मली सुन सकते हैं। देखिए जो इंफ्रासोनिक होता है sound वेव, उसकी फ्रीक्वेंसी होती है लेस देन 20 हर्ट्ज, यानी कि यदि 20 हर्ट्ज से कम की फ्रीक्वेंसी है तो कहलाता है इंफ्रासोनिक sound वेव्स, यानी कि जिसको हम सुन नहीं सकते। सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर कि जिसको हम सुन नहीं सकते, जो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है वो इंफ्रासोनिक sound को सुन नहीं सकता। क्लियर? नेक्स्ट आता है ऑडिबल, यानी कि जो हम सुन सकते हैं, कितनी? 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 के हर्ट्ज तक, क्लियर? 20 के हर्ट्ज तक की ध्वनि को हम सुन सकते हैं, यानी 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक की यदि जो ध्वनि है, फ्रीक्वेंसी है, तो उसको हम सुन सकते हैं। नेक्स्ट आता है ultrasonic, which is greater than the 20 K hertz. Clear? Greater than the 20 K hertz. अब इसमें ध्यान देने वाली बात है कि कौन क्या प्रोड्यूस करता है और कौन इन चीजें, कौन जो है किन चीजों को सुन सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। इंफ्रासोनिक है लेस देन 20 हर्ट्ज, यानी कि जिसको मानव सुन नहीं सकता, ह्यूमन बीइंग सुन नहीं सकता। क्लियर? इसको आप याद रखेंगे।
अगला है ऑडिबल, जिसको हम नॉर्मली सुन सकते हैं। इसका फ्रीक्वेंसी रेंज पूछता है एग्जाम में 20 टू 20 के हर्ट्ज, इजिली आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट आता है अल्ट्रासोनिक, यानी कि जिसको हम नहीं सुन सकते, अगेन क्यों, due to the high frequency. यहां पर था due to the low frequency, वहां पर है due to the very high frequency. और इतनी हाई फ्रीक्वेंसी आपको मैं बता दूं जो हम नहीं सुन सकते वो बैट एंड कैट सुन सकते हैं। पता है क्या आपको? हाँ बेटा, बैट एंड कैट याद रहेगा, बैट एंड कैट सुन सकते हैं, यानी कि जो चमगादड़ है, बिल्ली है, कुत्ते हैं, ये लोग हैं अल्ट्रासोनिक sound सुन सकते हैं। इसके साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बैट यानी चमगादड़ एक ऐसा जानवर है जो कि जो कि अल्ट्रासोनिक sound प्रोड्यूस करता है, इसके अलावा कोई नहीं करता। तो अल्ट्रासोनिक प्रोड्यूस करने वाला जानवर एकमात्र कौन सा है? बैट या कहें चमगादड़। इंपॉर्टेंट है कि ये तो देखो सभी लोग समझ लेते हैं कि ठीक है तीन पार्ट्स होते हैं, infra, ultra and audible, clear. लेकिन जो अल्ट्रासोनिक है वो सुन तो पाते हैं कुत्ते, बिल्ली और चमगादड़, लेकिन प्रोड्यूस नहीं करते कुत्ते बिल्ली। कौन प्रोड्यूस करता है? प्रोड्यूस करते हैं बैट या चमगादड़। वही आपका क्वेश्चन था, what does a bat sound like, यानी कि जो चमगादड़ की ध्वनि है वो कैसी होती है, तो आप कहोगे अल्ट्रासोनिक होती है, या कि कहेंगे पराश्रव्य ध्वनि कहलाती है। क्लियर? पराश्रव्य ध्वनि जो है हमारा चमगादड़ प्रोड्यूस करता है। याद रहेगा माय डियर स्टूडेंट्स, और दिखा भी देती हूँ तो आपको अच्छे से याद रहे। देखो चमगादड़ उड़ के गया, गया ना। <laughs> देखो ये चमगादड़ है, ये बैट है, ये sound प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो ये जो बना हुआ है ये दिखा रहा है कि हमारा जो बैट है, बैट क्या प्रोड्यूस करता है? अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करता है। अल्ट्रासाउंड, अल्ट जो चमगादड़ है वो आपका अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करता है। क्या करता है? अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करता है, या कहे कि पराश्रव्य ध्वनि प्रोड्यूस करता है। इतनी हाई फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस करता है, सोचो, है ना। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चले। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है कि मीडियम दिए गए हैं आपको, क्या क्या मीडियम दिए गए हैं? जल, इस्पात, नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल को आरोही क्रम में लिखना है, यानी कि वाटर, स्टील एंड नाइट्रोजन में कह रहा है, इन तीनों में स्पीड ऑफ sound को आपको असेंडिंग ऑर्डर में बताना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है बढ़ते क्रम में। बढ़ते क्रम का मतलब है कि जिसमें पहले सबसे ज्यादा होगी, फिर देन उससे कम होगी, देन उससे कम होगी, है ना। अब देखो असेंडिंग ऑर्डर में हमको बताना है, और ऑप्शन क्या क्या है आपके पास। देखो वाटर दिख रहा है सभी को, कलर कॉम्बिनेशन सही है ना, ठीक है, वाटर, नेक्स्ट है आपका स्टील एंड थर्ड है आपका नाइट्रोजन।
एक बात बताइएगा मुझे, ध्यान से देखना, वाटर क्या है dear students? Water is a liquid, ठीक है, वाटर इज अ लिक्विड सभी को पता है भाई। स्टील क्या है? स्टील आपका सॉलिड है। नाइट्रोजन क्या है? नाइट्रोजन आपकी गैस है। क्लियर, नाइट्रोजन गैस है। अब इतना यदि आपको पता है तो आप तो आंसर दे सकते हो ना यार। इसलिए सबसे ज्यादा किसमें होता है sound का वेलोसिटी? सॉलिड में, यानी कि सॉलिड में होता है मैक्सिमम, ठीक है। नेक्स्ट होता है लिक्विड, नेक्स्ट होता है गैस। तो क्या बनेगा? स्टील है, वन नंबर पे है आपका वाटर, सेकंड पे है स्टील, थर्ड पे है नाइट्रोजन। तो सबसे पहले क्या आने वाला है? टू, ठीक है। सबसे ज्यादा होगा sound का जो वेलोसिटी स्टील में। नेक्स्ट नंबर पे आएगा वाटर, यानी कि वन नंबर पे। नेक्स्ट नंबर पे आएगा थर्ड जो है नाइट्रोजन, यानी कि गैस में। तो ये ऑप्शन आपको किसमें दिख रहा है? टू वन थ्री का, टू वन थ्री का दिख रहा है, लास्ट टू वन थ्री का दिख रहा है ऑप्शन डी। तो option D will be the correct answer. Clear? तो सबसे ज्यादा सेकेंड नंबर यानी इस, इस्पात या स्टील में होगा, नेक्स्ट होगा जल में लिक्विड में, नेक्स्ट होगा थर्ड गैस में यानी कि नाइट्रोजन में। तो option D will be the correct answer. Clear हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले यंत्र का नाम पूछा जा रहा है आपसे, यानी कि जो sound होता है आपका, sound प्रोड्यूस करता है sound energy. Clear? Sound produce करता है sound एनर्जी। अब वो sound एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में निम्नलिखित में से कौन सा बदलता है, यानी फॉलोइंग है, कौन कौन से है? एम्पलीफायर है, आलापक है, माइक्रोफोन है, प्रेषित्र है। इन चारों में से भाई वेल नोन है, वैसे सभी लोग यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं और दिखाती हूँ, माइक्रोफोन यूज करते हैं। और माइक्रोफोन में जब हम कोई भी चीज बोलते हैं, सॉन्ग गाते हैं, तो क्या होता है? sound आई, यानी कि sound वेव किसमें चेंज हो जाती है? तार लगे होते हैं इसके थ्रू इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी कि sound एनर्जी, sound एनर्जी को ये किसमें चेंज करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है। क्लियर? याद रहेगा, जो माइक होता है, माइक्रोफोन को हम माइक कहते हैं, सब लोग माइक माइक जानते हैं। कई लोग तो मैं बता दूं कि माइक माइक ही बस जानते हैं, माइक्रोफोन नहीं समझेंगे। नहीं भाई, माइक्रोफोन को ही माइक कहते हैं। माइक जो होता है आपका, वो sound एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है। क्लियर? तो क्या ऑप्शन होने वाला है अपना? ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर microphone, option C will be the correct answer. आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक रेडियो स्टेशन कह रहा है 819 किलो हर्ट्ज, 819 किलो हर्ट्ज की आवृत्ति पर प्रसारण करता है। ठीक है भाई, चलो आ, उसकी क्या कह रहा है, रेडियो तरंग की तरंग दैर्ध्य पूछ रहा है आपसे। A radio station broadcast at a frequency of 819 kilo hertz, the wavelength of the radio wave. आओ थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, एक छोटा सा फॉर्मूला लगेगा, वैसे भी science में कोई बहुत बड़े फॉर्मूले नहीं लगते हैं, एकदम छोटा सा फॉर्मूला लगेगा और आपका आंसर आ जाएगा, है ना। आइए सॉल्व करते हैं।
क्या क्या दिया हुआ है, 819 किलोहर्ट्ज, यानी कि आपकी फ्रीक्वेंसी दी हुई है, दी हुई है ना। फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू, या आवृत्ति कहूं मैं, आवृत्ति कितना दिया हुआ है माय डियर स्टूडेंट्स, आवृत्ति बराबर है 819 किलोहर्ट्ज, या इसी को मैं लिख सकती हूँ 819 into ten to the power three kilo hertz, लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट कह रहा है the wavelength of the wavelength, यानी कि लैम्डा पूछ रहा है। अब भाई आपसे यदि वेवलेंथ पूछ रहा है और फ्रीक्वेंसी गिवन है तो हमें फॉर्मूला पता है, क्या होता है, C is equal to होता है न्यू लैम्डा। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो अभी जान जाओ माय डियर स्टूडेंट्स कि C is equal to क्या होता है, न्यू लैम्डा। या मैं कहूं C जो है यहाँ पर, C क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट। C क्या है, velocity of light in vacuum. किसमें, इन वैक्यूम, जो कि कितनी होती है, अभी अभी बताया था एक क्वेश्चन में, क्या बताया था, वेलोसिटी ऑफ लाइट जो है आपकी होती है c is equal to होता है three into ten to the power eight metre per second. अब एक बात बताइए, लैम्डा पूछा है, तरंगदैर्ध्य पूछा है, दो चीजें आपको मिल गई, तो आप क्यों नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं बिल्कुल। क्या पूछा है, लैम्डा पूछा है, और c is equal to nu lambda, तो lambda is equal to c upon nu हो जाएगा। C की वैल्यू कितनी दी हुई है, three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी है आपकी, eight one nine, eight one nine into ten to the power three hertz, clear. तो लैम्डा इज इक्वल टू हो जाएगा, लैम्डा इज इक्वल टू निकालना होगा आपको। देखो 3 ऊपर ले जाएंगे तो अपना इसको हम लिख सकते हैं, इसको 300 कर दो, दो जीरो इधर आ गए, टेन टू द पावर सिक्स हो गया, divided by eight one nine into ten to the power three, ऊपर ले जाओगे तो क्या बचेगा, 300 divided by eight one nine into ten to the power three metre, clear. इतना हुआ। अब आइए इसको थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं, अपन कर सकते हैं बिल्कुल। इतना हुआ थ्री इंटू टेन, डिवाइड कर लेते हैं, कितना आ रहा है डिवाइड करने से, कैलकुलेटर नहीं है यार, मोबाइल से ही करना पड़ेगा, है कि नहीं। Three hundred divided by three hundred divided by eight one nine is equal to आ रहा है आपका, कितना आ रहा है, zero point three six six into ten to the power three metre, clear. अब हमको देखना होगा हमारा ऑप्शन किस टर्म में दिया है। ऑप्शन दिख रहा है सभी को, है ना। देखो हमारा ऑप्शन किस टर्म में है, तो हमारा है बिल्कुल ऑप्शन यदि क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ पर दिख रहा है three point six six into ten to the power three, three point six into ten to the power, एकदम कंफ्यूजिंग, एकदम कंफ्यूजन वाला कि बच्चा बिल्कुल देखा कि हाँ जीरो पॉइंट थ्री सिक्स आ रहा है तो पहला ऑप्शन टिक मार के भाग जाएगा। नहीं भैया, ऐसा नहीं करना है। पहला हमारा जो आंसर आया है आपका कितना आया है, 0.366 into ten to the power three metre. Option 0.3 के टर्म में नहीं है तो आप क्या लिखोगे, 3.66 into ten to the power two metre. और यस, ये है हमारा दूसरा ऑप्शन, तो हम यहाँ पर लगाएंगे क्या, दूसरे ऑप्शन में टिक और आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर? ये नहीं कि हमने पहला टिक कर दिया और हमने पूरा क्वेश्चन सही सॉल्व किया। एग्जैक्टली यही करते हैं बच्चे, हमने एग्जाम दिया, हमको सब कुछ पता है कि सेम सॉल्व करेंगे और लास्ट में जो आंसर है पहला टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। लास्ट में लगेगा अरे यार पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया और लास्ट में गलत करके आगे। नहीं करना है यही चीज। सॉल्व करने के बाद ध्यान से देखो कि कौन सा ऑप्शन एग्जैक्ट मैच हो रहा है। Option B will be the correct answer. Clear हुआ? चलिए आगे बढ़े, इसको हटा देते हैं। Option B will be the correct answer. Next question देखते हैं। sound जो है वो डिपेंड करता है किस पे। पहला ऑप्शन है आपका तीव्रता पर, इंटेंसिटी पर। दूसरा ऑप्शन है स्वरूप पर, यानी कि इसका जो फॉर्म है फॉर्म पर। तीसरा है तरंग दैर्ध्य पर। चौथा है इनमें से कोई नहीं। देखो इंटेंसिटी पर तो नहीं करता, किस पे करता है, डेंसिटी पर करता है। डेंसिटी पढ़ा मैम ने काफी बार बताया कि जो sound है हमारा वो मीडियम की डेंसिटी पर डिपेंड करता है, साथ ही साथ और किस पर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। लेकिन ऐसे कोई ऑप्शन आपके इस पर नहीं दिख रहे हैं। तो देखो इंटेंसिटी तो है नहीं, स्वरूप पर भी नहीं है भैया, तरंग दैर्ध्य हो सकता है, कैसे हो सकता है? नॉर्मली एक बात बताइए मुझे, जो फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी और हमारा जो लैम्डा है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी आपको कि जो फ्रीक्वेंसी है और तरंग दैर्ध्य है ये दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। और हमने ये देखा कि यदि फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, यानी कि हम बहुत तेजी से बोल रहे हैं, कंपन बहुत तेजी से हो रहा है वहां पर, तो वहां पर हमारा तरंग दैर्ध्य कम है, और तरंग दैर्ध्य ज्यादा इसका मीन्स फ्रीक्वेंसी कम है। तो हम डायरेक्टली तो नहीं पर इनडायरेक्टली कह सकते हैं कि हाँ sound जो है वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। तो क्या ऑप्शन होने वाला है? Option C will be the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, टेलीकास्ट किसे कहते हैं? देखो sound से कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन भी बन जाता है, टेलीकास्ट किसे कहते हैं, है ना। क्वेश्चन कह रहा है व्हाट इज टेलीकास्ट। ऑप्शन में क्या क्या है, telephone conversation flash on screen, printing the content of the message on the telex machine, या की है कह रहा है STD connecting local telephones with external telephone without code, है ना। नेक्स्ट है आपका content of news and information flash on the screen. तो आइए देखते हैं कि भाई टेलीकास्ट एक्चुअल में होता क्या है। एक बात आपको समझनी होगी कि जो टेलीकास्ट है आपका, जो टेलीकास्ट है एक्चुअल में हो रहा है, टेलीकास्ट और ब्रॉडकास्ट दो नाम की चीजें होती हैं ना। एक्चुअल में हमारा जो टेलीकास्ट है tends to refer a television broadcast, while Broadcast refers to radio और television. Clear? So a radio broadcast can be referred as a broadcast while television is a referred as the telecast. दो चीजें होती हैं, एक होता है आपका ब्रॉडकास्ट, एक होता है telecast. Clear? Broadcast and telecast. तो यदि टेलीविजन के थ्रू हो रहा है, आप किसी को मैसेज भेज रहे हो, है ना, आप टेलीविजन देख रहे हो, वो रेडियो वेव्स यूज करके आप यदि टेलीविजन यूज कर रहे हो, उन रेडियो वेव्स का यदि यूज आपने टेलीविजन में किया तो वो कहलाता है टेलीकास्ट। और यदि आपने रेडियो वेव्स का यूज किया रेडियो में तो वो कहलाता है ब्रॉडकास्ट। तो आपका क्वेश्चन था कि टेलीकास्ट किसे कहते हैं, तो आप बिल्कुल क्लियरली कह सकते हो कि content of news and information flash on screen. जो कंटेंट है, इंफॉर्मेशन है, यदि स्क्रीन पे आ रही है तो वो टेलीकास्ट है, यदि स्क्रीन पर नहीं आ रही है, सिर्फ आप सुन पा रहे हो, रेडियो पर आ रही है, तो वो ब्रॉडकास्ट है। क्लियर? एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है देखो, लेकिन इसमें भी कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। यदि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, है ना, टीवी पे देख पा रहे हो, तो वो टेलीकास्ट है। हम याद रख सकते हैं टेलीविजन से टेलीकास्ट, दोनों में टेली टेली आ रहा है। क्लियर? और ब्रॉडकास्टिंग का मतलब है जब आप रेडियो के थ्रू कोई चीजें सुनते हो, वो चीजें आपकी कहलाती हैं ब्रॉडकास्ट। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है, इको साउंडिंग एक तकनीक है जिसका प्रयोग होता है। इको साउंडिंग टेक्निक का यूज हम किसमें करते हैं? सागर की गहराई को मापने में किया जाता है। It is used to measure the expansion of sound wave, या it is used to record earthquake waves, या is done for the record of air density in the atmosphere. एक बात बताइए मुझे, पहले तो पता होना चाहिए इको क्या है। इको का मतलब होता है, एक्चुअल में जो हमारा इको है, इसका मतलब है कि आपने जैसे ही sound बोला, ठीक है, तो जो sound गया उतना ही sound रिपीट भी होता है। क्लियर? यदि आपने डी डिस्टेंस के लिए आपका sound ट्रेवल किया तो वो डी डिस्टेंस ट्रेवल करके, यदि डी डिस्टेंस ट्रेवल करके आपका sound किया तो डी ही डिस्टेंस ट्रेवल करके sound वापस भी आ जाएगा। यानी कि इको जो है वो ट्रेवल किया आपका टू डी डिस्टेंस में, ये नहीं कहेंगे सिर्फ डी डिस्टेंस में। कोई चीज जब आप बोलते हो और अगेन वो आपको सुनाई देती है, यानी कि आपने पहले बोला, क्लियर, वो sound अगेन वहां से रिपीट होकर के आया आपके पास, इसका मतलब है sound कितनी डिस्टेंस ट्रेवल किया, d plus d is equal to two D. यानी कि इको क्या है, जब भी किसी sound का रिपीट होता है। और इसका जो यूज है ना, पूछ रहा है किसमें किया जाता है, तो थोड़ा सा यूज समझ लेते हैं। देखो, जैसे जो हमारी नाव होती है, बोट वगैरह होती है, कुछ ऐसी होती है, ठीक है। अब जैसे इसमें जब ट्रेवल कर रहे होते हैं, जब हमारा नाव ट्रेवल कर रहा है, तो भाई कैसे पता चलेगा कि नीचे से पत्थर आने वाला है, कुछ भी, कुछ भी पार्टिकल ऐसा आने वाला है जिसकी वजह से इसको ट्रेवल करने में आगे प्रॉब्लम होने वाली है। सपोज करो यहाँ पे कोई पत्थर आ गया, क्लियर। जब आपकी बोट चल रही होती है तो एक sound प्रोड्यूस कर रही होती है ना, और वो sound जो प्रोड्यूस कर रही होती है तो कुछ ऐसे sound ट्रेवल कर रहा होता है, कर रहा होता है, और ये sound अगेन जो है आपका ऐसे रिवर्स भी हो रहा होता है। तो जैसे ही मीडियम मिलेगा उसको कोई, तो वो sound यहाँ से फिर से आ जाएगा उसके पास, और जैसे ही sound आया देन अगेन उसके पास चला गया, तो आप कैसे पता कर पाओगे ना कि हाँ यहाँ पर कोई पत्थर आया है। आपको पता चल गया कि यहाँ पर कोई पत्थर या ऑब्स्टिकल आया है। तो कह रहा है सागर की गहराई को मापने में किया जाता है, तो बिल्कुल किया जाता है। It is use to measure the ocean, it is use to measure the depth of the ocean. Clear? तो हम इस तरीके से कुछ इनमें आने वाले ऑब्स्टिकल्स को भी पता कर पाते हैं, या कि कहना चाहिए सागर की गहराई को भी मापते हैं। क्लियर? तो ये था हमारा आज का sound पे डिस्कशन। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नए डिस्कशन के साथ। तब तक आप लोग इसी तरीके से बढ़िया तैयारी करते रहिए और हमारे साथ प्यार से जुड़े रहिए। Thank you class.